हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हमारी कॉनिक सेक्शन की सेकंड क्लास है, जिसमें हम लोग ellipse पढ़ने जा रहे हैं। ellipse, ellipse बच्चों दो तरीके का होता है, एक होता है हॉरिजॉन्टल, ठीक है, और एक होता है वर्टिकल, ऐसे, ठीक है। अब ये यहाँ पे मान लीजिए फोकस हो गया, ये फोकस, फोकस, ये पॉइंट आपका सी और जीरो, ये आपका वर्टेक्स होता है बच्चों, वर्टेक्स, ठीक है। दोनों को बोलते हैं वर्टिसेस, जब दोनों को एक साथ देखा जाता है तो बोलते हैं वर्टिसेस, ठीक है। ये पॉइंट आपका होता है ए जीरो और ये पॉइंट होता है आपका माइनस ए जीरो, ये पॉइंट होता है आपका जीरो बी और ये पॉइंट होता है आपका जीरो माइनस बी, ठीक है। इस बड़े वाले लेंथ को, इसको, इसको बोला जाता है मेजर एक्सिस, ठीक है। इस छोटी वाली लेंथ को, इसको बोला जाता है माइनर एक्सिस, ठीक है, इस तरीके से, ठीक। ये होता है बच्चों, इसमें भी सेम ऐसा ही होता है। ये आपका हो गया जीरो माइनस सी, ये आपका हो गया जीरो सी, ठीक है। ये आपका हो गया क्या भाई, बी जीरो, और ये आपका हो जाएगा माइनस बी जीरो, ये हो जाएगा जीरो ए और ये हो जाएगा जीरो माइनस ए। हमेशा मेजर एक्सिस पे ए ही होगा और माइनर एक्सिस पे बी ही होगा, और मेजर एक्सिस पे ही आपको फोकस दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा? फोकस दिखाई देगा। पल्ले पड़ रही है बात, ठीक है। अच्छा, अब बात आती है लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस, तो क्या बन जाएगा बच्चों, ए प्लस ए यानी कि two A. Length of minor axis तो क्या बन जाएगा, बी और बी टू बी, ठीक है जी, क्लियर। अच्छा, अब जो बात आती है रिलेशन अमंग, ठीक है, A B and C, A और बी, ए बी और सी के बीच में रिलेशन। तो बच्चों जो ए स्क्वायर होता है वो B square plus C square के बराबर होता है। मतलब अगर ए की वैल्यू निकालनी है तो under root B square plus C square comma, अगर बी की वैल्यू निकालनी है तो under root A square minus C square, और सी की वैल्यू निकालनी है तो under root A square minus B square, ठीक है। चलिए जल्दी से नोट कर लीजिए इसको फटाफट। दो तरह के होते हैं, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, ठीक है।
अभी पहचान भी बताऊंगा कि आप कैसे पहचानोगे कि कौन सा हॉरिजॉन्टल होगा कौन सा वर्टिकल होगा, इसकी पहचान बताई जाएगी आपको, नोट कर लो इसे। ठीक है, चलो अब देखो, अच्छा एक वर्ड और आता है इसमें, इसेंट्रिसिटी। चलो मैं एक साथ ही करवा दूंगा, ये करवा दूंगा, ठीक है, ये तो नोट कर लिया होगा। अब एक वर्ड आता है इसेंट्रिसिटी, ठीक है, वो इसका रेशो होता है सी अपॉन ए, मतलब E is equal to C upon A. फिर एक होता है लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम, तो ये होता है बच्चों टू बी स्क्वायर अपॉन में ए, ठीक है। अच्छा, अब हॉरिजॉन्टल Ellipes, हॉरिजॉन्टल Ellipes की पहचान क्या होती है? तो इसकी पहचान होती है X square upon A square plus Y square upon B square बराबर वन। यानी ए ब-, एक बात याद रखना कि ए बड़ा होता है बी से, ए क्या होता है बी से बड़ा होता है, क्योंकि ए मेजर एक्सिस पे है और बी माइनर एक्सिस पे है, तो जो बड़ा होगा उसी हिसाब से। तो ये याद रखना, जो भी ए स्क्वायर, ए स्क्वायर जिसके नीचे होगा उसी एक्सिस पे बना हुआ है। मतलब अगर ए स्क्वायर एक्स के नीचे बना हुआ है, ठीक है, ए स्क्वायर एक्स के नीचे बना हुआ है, तो इसका मतलब वो हॉरिजॉन्टल Ellipse है। मतलब कहने का, अगर एक्स स्क्वायर के नीचे बड़ा नंबर है और वाई स्क्वायर के नीचे छोटा नंबर है, तो एक्स स्क्वायर जिसके नीचे बड़ा नंबर है वो उसी में होगा। अगर एक्स के नीचे बड़ा नंबर है तो हॉरिजॉन्टल, वाई के नीचे बड़ा नंबर है तो वर्टिकल, ठीक है, वर्टिकल, वर्टिकल Ellipse. तो क्या है vertical ellipse? X square upon B square plus Y square upon A square बराबर वन। जैसे इसमें देखो, एक्स स्क्वायर अपॉन में पच्चीस प्लस वाई स्क्वायर अपॉन में नाइन बराबर वन। तो ये Ellipse कैसा है? हॉरिजॉन्टल, क्योंकि एक्स स्क्वायर के नीचे बड़ा नंबर है। अच्छा, इस वाले को देखो, एक्स स्क्वायर अपॉन में नाइन और वाई स्क्वायर अपॉन में पच्चीस, तो ये कैसा है? वर्टिकल है। क्यों? क्योंकि वाई स्क्वायर के नीचे बड़ा नंबर है। ठीक है, पल्ले पड़ गई बात। चलो इसे नोट कर लो फटाफट, फिर मैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन करा देता हूं आपको।
जैसे क्वेश्चन नंबर एक से लेके नौ तक देखेंगे, एक से लेके छह तक तो बिल्कुल सेम ही है, तो मैं वो करवा रहा हूँ, ठीक है। ये तो नोट कर लिया होगा आपने, एक से लेके छह तक बिल्कुल सेम है बच्चों। तो मैं आपको क्वेश्चन नंबर क्या करा रहा हूँ, सिक्स। कौन सा करा दूँ, सिक्स करा दूँ, फाइव करा दूँ, कौन सा करा दूँ, चलो सिक्स करा देते हैं। हाँ जी, एक्स स्क्वायर अपॉन में hundred plus Y square upon में फोर हंड्रेड बराबर वन। अब आपसे पूछा क्या क्या, पहले ये देखो, पहले पूछा है कोऑर्डिनेट ऑफ फोकाई, फोकस का कोऑर्डिनेट बताओ, वर्टिसेस बताओ, लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस बताओ, लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस बताओ, इसेंट्रिसिटी बताओ और लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम, ठीक है। तो पहले ये पता करो कि भाई ये जो ellipse बना वो कौन से एक्सिस पे है। तो देखो वाई स्क्वायर के नीचे बड़ा नंबर है तो ये वाई एक्सिस पे बना है। The given ellipse lies on Y axis. कैसे पता चला? क्योंकि वाई स्क्वायर के नीचे बड़ा नंबर है। अब क्या निकालना है, फोकाई। Now B square बराबर कितना है, हंड्रेड, ए स्क्वायर बराबर कितना है, four hundred. Now C is equal to under root A square minus B square, तो इसका मतलब चार सौ माइनस सौ हो गया तीन सौ, और तीन सौ होता है तीन गुने में सौ, सौ को बाहर निकालोगे रूट से तो अंडर रूट टेन, वो भी प्लस माइनस, ठीक है। तो सी आ गया plus minus ten under root three. Now हमें क्या निकालना है, फोकाई। तो बच्चों फोकाई अगर निकालना है तो जब बच्चों ellipse ही वाई एक्सिस पे है तो फोकाई भी वाई एक्सिस पे होगा। तो यहाँ पे लिखो फोकाई क्या होगा, zero comma plus minus ten under root three, ठीक है। ये हो गया पहला पॉइंट। अब निकालना है वर्टिसेस। वर्टिसेस हमेशा मेजर एक्सिस पे होता है और मेजर एक्सिस यानी कि वाई, ये है ए स्क्वायर। तो ए की वैल्यू निकालोगे अंडर रूट फोर हंड्रेड जो कि प्लस माइनस ट्वेंटी बन जाएगा। तो इसका मतलब zero comma plus minus twenty. क्यों लिखा मैंने ऐसे? क्योंकि ellipse कौन से एक्सिस पे है, वाई, और वर्टिसेस हमेशा किस पे होता है, मेजर एक्सिस पे। थ्री। इसके बाद निकालना length of major axis, length of major axis. हाँ जी, तो मेजर एक्सिस की लेंथ कितनी है, हाँ जी टू ए, तो टू ए यानी कि ट्वेंटी बराबर फोर्टी। उसके बाद length of minor axis, तो two B, two B, B यहाँ से निकाल लो, बी कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा, है ना भाई, तो टेन, तो इतना होता आ गया ट्वेंटी। उसके बाद क्या निकालना है, लेंथ, इसेंट्रिसिटी। इसके बाद क्या निकालना है, इसेंट्रिसिटी। इसेंट्रिसिटी होता है फोकस अपॉन में वर्टिसेस। तो सी कितना है, सी है टेन रूट थ्री। ए, ए कितना है, ए है ट्वेंटी, तो जीरो से जीरो कट गया, सॉरी ट्वेंटी, ट्वेंटी, हाँ ट्वेंटी है, ठीक है। तो ई इज इक्वल टू आ गया रूट थ्री अपॉन में टू, ये ई आ गया नाउ, ठीक है, ये ई आ गया, ठीक है। अब देखो ई आ गया, ई के बाद क्या है बच्चों, हम्म, इसेंट्रिसिटी के बाद है length of latus rectum, length of latus rectum, तो कितना है टू बी स्क्वायर अपॉन में ए, तो टू बी स्क्वायर कितना है हंड्रेड, ए कितना है ट्वेंटी, काटा पांच आ गया टेन, तो कितना आ गया टेन, ठीक है जी। चलो नोट कर लो, इस तरीके से करना है लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम वगैरह सब कुछ, ठीक है। इसका क्वेश्चन नंबर सातवां, आठवां, नौवां में से एक करा देता हूं, मान लो मैंने सातवां करा देता हूं इसके बाद, ठीक है। इसको नोट करो पहले आप, ठीक है। चलो हाँ जी बच्चों, जैसे मान लो सेवंथ कराता हूं मैं, thirty six x square plus four y square बराबर वन फोर्टी फोर। अब जैसा कि आपको दिख रहा है ये ellipse की इक्वेशन नहीं है, ellipse की इक्वेशन में यहाँ पे वन होता है, ठीक है, और एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के नीचे कुछ ना कुछ होता है। तो यहाँ पे वन बनाने के लिए क्या करेंगे, divided by, divided by one forty four, सबको वन फोर्टी फोर से डिवाइड कर दो भाई, सबको वन फोर्टी फोर से डिवाइड कर दो, सबको कर दो, कटेगा वन आ जाएगा, फोर से कटेगा थ्री और सिक्स आ जाएगा, इससे कटेगा फोर आ जाएगा, तो x square upon four y square upon thirty six बराबर वन। देखो फिर वाई स्क्वायर के नीचे बड़ा नंबर आ गया, तो हम लिखेंगे the given ellipse, lies on y axis, ठीक है। चलो भाई ठीक है, तो एक्स स्क्वायर के नीचे कौन है, बी स्क्वायर फोर, यानी बी बराबर टू। ये कौन है, ए स्क्वायर बराबर छत्तीस, यानी ए बराबर छह। नाउ क्या निकालना है, फोकाई। फोकाई से पहले सी निकालो पहले। सी बराबर under root A square minus B square, छत्तीस माइनस चार आ गया बत्तीस, और बत्तीस कितना होता है, सोलह दूनी बत्तीस, बाहर निकालोगे चार रूट दो प्लस माइनस सी, तो फोकाई कितना आ गया, फोकाई आएगा जीरो प्लस माइनस चार रूट दो, ठीक है, ये फोकाई आएगा। और पता है ना जीरो क्यों, क्योंकि वाई एक्सिस पे है। अब फोकाई आ गया, अब क्या निकालना, वर्टिसेस। वर्टिसेस, वर्टिसेस क्या होगा, जीरो प्लस माइनस ए, तो प्लस माइनस ए यानी कि प्लस माइनस छह। उसके बाद length of major axis, major axis तो कितना है टू ए, यानी कि दो गुना में छह बराबर बारह। लेंथ ऑफ माइनर एक्सिस कितना है टू बी, मतलब दो गुने में कितना है दो, यानी कि चार। उसके बाद क्या है इसेंट्रिसिटी, इसेंट्रिसिटी सी बराबर ई बराबर सी अपॉन में ए, सी कितना है चार रूट दो, ए कितना है छः, ए कितना है छः, कट गया दो तीन, तो टू रूट टू अपॉन में थ्री, ये ई आ गया। Now length of latus rectum, length of latus rectum two B square upon में ए, two B square, B square मतलब कितना चार, ए कितना छः, कट गया तीन, चार बटा तीन आ गया लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम। पल्ले पड़ा। तो इस तरीके से एक से लेके क्वेश्चन नंबर नाइन तक आपको सारे करने हैं, ठीक है। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन से लेके ट्वेंटी तक मैं करा रहा हूं, फटाफट देख लो, सबका एक एक पार्ट करा दूंगा अभी, है ना, आराम से खत्म हो जाएगा सारा। ये नोट कर लो।
Question number 10, 11, 12, ठीक है भाई, तीनों एक जैसे हैं। मैं आपको क्वेश्चन नंबर 12 करा रहा हूं, ठीक है। जैसा दे रखा है, वर्टिसेस दे रखे हैं आपको प्लस माइनस सिक्स कॉमा जीरो, और फोकाई दे रखा है आपको प्लस माइनस फोर कॉमा जीरो। तो कह रहा है इसकी इक्वेशन बताओ। तो सिंपल, अरे भाई मुझे तो देखते हुए चल गया कि ellipse जो है कौन से एक्सिस पे है, एक्स एक्सिस पे है। क्यों? क्योंकि वाई वाली वैल्यू कितनी है, जीरो। तो बस तो कहेंगे the given ellipse, ellipse lies on x axis, ये देख के पता चल गया मेरे को, ठीक है। क्योंकि अगर जीरो यहां होता, प्लस माइनस सिक्स यहां होता तो वाई एक्सिस पे होता, लेकिन पहले वैल्यू है फिर जीरो है, इसका मतलब एक्स एक्सिस पे बना हुआ है, ठीक है। तो चलो वर्टिसेस का मतलब ए बराबर सिक्स, फोकाई का मतलब सी बराबर फोर, हमें बी चाहिए नाउ। तो बी बराबर क्या होता है, under root A square minus C square. A square मतलब छह का स्क्वायर और सी का मतलब चार का स्क्वायर, छत्तीस माइनस सोलह तो कितना आ जाएगा बीस। छत्तीस माइनस सोलह कितना आ गया बीस, और ये कितना होता है भाई फोर इंटू फाइव, बाहर आएगा टू इंटू फाइव, तो बी आ गया, ठीक। या नहीं तो बाकी आपको पता ही है, अगर बी स्क्वायर की बात करूं, ठीक है, अगर खाली बी स्क्वायर की बात करूंगा देखो तो स्क्वायर इधर आ जाएगा तो ये ट्वेंटी, तो बी स्क्वायर की वैल्यू आ गई ट्वेंटी। नाउ हाँ जी, equation of ellipse, equation of ellipse, हाँ जी, तो ए, किस कौन से एक्सिस बना हुआ है, एक्स एक्सिस पे, तो एक्स स्क्वायर ए, ए का square plus Y square upon B square बराबर one, X square A square six का स्क्वायर थर्टी सिक्स, बी का स्क्वायर ट्वेंटी दे ही रखा है बराबर वन आंसर, ठीक है। इस तरीके से करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, थर्टीन फोर्टीन में से एक कराऊंगा, फोर्टीन करा देता हूं। हाँ जी, ends of major axis, ends of major axis क्या दे रखा है आपको, zero comma plus minus under root five, ठीक है। और क्या दे रखा है, ends of minor axis, ends of minor axis, तो क्या दे रखा है आपको, plus minus one, plus minus one comma zero. अब देखो भाई, हम तो मेजर एक्सिस को लेके चलेंगे ना, हमें तो मेजर एक्सिस से मतलब है। तो मेजर एक्सिस किस क्या दे रखा है, zero plus minus under root five, इसका मतलब the given ellipse lies on किस पे, वाई एक्सिस पे, क्योंकि हमें माइनर से नहीं मेजर से चलना होता है। और मे, मेजर में क्या होता है, ए, ए आ गया रूट फाइव, माइनर में क्या होता है बी, बी कितना आ गया वन, ठीक है। नाउ तो भाई हमें उससे क्या लेना देना यार, ए स्क्वायर निकालो ना सीधा पांच, बी स्क्वायर निकालो सीधा one. Now the equation of, equation of ellipse, ठीक है, X square upon B square Y square upon A square बराबर one. X square B square कितना वन, वाई स्क्वायर कितना है ए, ए स्क्वायर कितना पांच बराबर वन, आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन भी हो गया। फिफ्टीन सिक्सटीन में से एक करा देता हूं, जैसे फिफ्टीन करा देता हूं, ठीक है। फिफ्टीन कह रहा length of major axis, length of major axis ये दे रखा है आपको ट्वेंटी सिक्स, यानी कि टू ए बराबर ट्वेंटी सिक्स, क्योंकि लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस यही होता है। टू से ट्वेंटी सिक्स कैंसिल आउट करो, थर्टीन आएगा, तो ए थर्टीन आ गया। फिर कह रहा है कि फोकाई दे रखा है प्लस माइनस, फोकाई दे रखा है plus minus five comma zero. तो देखो देख के पता चल रहा है भाई फोकाई किस पे होता है, भाई फोकाई किस पे होता है, मेजर एक्सिस पे। तो इसका मतलब ए तो तेरह आ गया, फोकाई क्या है plus minus five comma zero, इसका मतलब the given ellipse lies on, हाँ भाई ये plus minus five comma zero है ना, तो इसका मतलब X axis, lies on X axis. हाँ जी, तो कैसे करेंगे बच्चों, ए बराबर थर्टीन दिया हुआ है, सी बराबर आपको फाइव दिया हुआ है, तो बी स्क्वायर निकालना है, A square minus C square, यानी कि थर्टीन का स्क्वायर माइनस फाइव का स्क्वायर, one sixty nine twenty five, तो वन फोर्टी फोर बी स्क्वायर आ गया। Now the equation of ellipse, equation of ellipse, X square, X axis पे बना हुआ है ना बच्चों, एक्स एक्सिस पे बना हुआ है। जब एक्स एक्सिस पे बना हुआ है तो क्या होगा, A square plus Y square upon B square बराबर one. X square, A square कितना है, ए स्क्वायर कितना है बोलो, वन सिक्सटी नाइन और प्लस वाई, बी स्क्वायर कितना है वन फोर्टी फोर, वन। आंसर करो, नोट करो इसे। एटीन आप कर लोगे, सेवनटीन आप कर लोगे, क्योंकि सेवनटीन में भी देखो फोकाई दिया हुआ है और ए दिया हुआ है, तो बी निकाल लोगे। फिर एटीन में भी देखो बी दिया हुआ है, सी दिया हुआ है, और ये भी बता रखा है कि फोकाई एक्स एक्सिस पे, तो आप ये भी कर लोगे। अब नाइनटीन और ट्वेंटी में से कोई एक कराना है मुझे, तो मैं करा देता हूं आपको, कौन सा करा दूं, भाई 19 और 20 लिखा हुआ बस अलग है, बाकी सब कुछ सेम है, ठीक है। बस फर्क इतना है कि 19 वाला जो पैराबोला है वो साफ साफ लिखा हुआ है कि वाई एक्सिस पे है, और 20 वाला जो है वो पैरा, वो सॉरी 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 गलत बोल दिया, 19 वाला जो ellipse है वो वाई एक्सिस पे है, साफ साफ लिखा हुआ है, और 20 वाला जो ellipse है वो एक्स एक्सिस पे है, बाकी सब कुछ सेम है, ठीक है। तो इसको नोट कर लो, फिर मैं मिटा के 19-20 में से कोई एक करा देता हूँ, ellipse खत्म हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके तुरंत बाद अभी मैं हाइपरबोला भी शुरू करा रहा हूँ, अभी करा देता हूँ हाइपरबोला भी शुरू, ये देखते हैं, चलो हाइपरबोला नेक्स्ट क्लास में करा देते हैं। चलिए ये मिटा देता हूँ मैं। क्वेश्चन नंबर जैसे मान लो 20 करा देता हूँ, 19 आप करना, वो वाई एक्सिस पे बना हुआ है, ठीक है, पैर ellipse. क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा major axis at x axis, लो जी 20, the given ellipse lies on x axis, ये बात इसने पहले ही दे रखी है कि मेजर एक्सिस एक्स एक्सिस पे है। Let the equation of ellipse, ellipse की इक्वेशन ले लो भाई, तो क्या है, x square upon a square plus y square upon b square बराबर वन, इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है। The given ellipse, the given ellipse is passing through, passing through the points 4 3 and 6 2, 4 3 and 6 2, ठीक है, सो पुट करेंगे भाई क्या, x square a square plus y square b square बराबर वन। एक्स की जगह पे पहले फोर का square a square plus y square upon b square बराबर वन, यानी सोलह बटे में ए स्क्वायर और यहाँ वाई की जगह पे थ्री, नाइन बटे में बी स्क्वायर बराबर one, equation number second. Now फिर से पुट करेंगे, एक्स की जगह पे सिक्स ए स्क्वायर, वाई की जगह पे टू बी स्क्वायर बराबर वन, छत्तीस बटा ए स्क्वायर चार बटा बी स्क्वायर बराबर one, equation number three. Solve कर दो जैसे नॉर्मली सॉल्व करते हो, solve equation first and second. तो हाँ जी क्या है, सिक्सटीन इधर से sixteen upon a square plus nine upon b square बराबर वन और थर्टी सिक्स अपॉन में ए स्क्वायर प्लस फोर अपॉन में बी स्क्वायर बराबर वन। तो इसे बराबर कैसे करेंगे, अगर मैं इसको इसको फोर से और इसको नाइन से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरा काम बन जाएगा, दोनों थर्टी सिक्स बन जाएंगे। फोर से इसके करेंगे सोलह चौक चौसठ, यहां से करता हूं सोलह चौक चौसठ अपॉन में a square plus nine four जो थर्टी सिक्स बी स्क्वायर बराबर फोर। नाइन से करोगे छत्तीस छिक्के, यानी नौ छिक चौवन रह गया चार पाँच और नौ तिया सत्ताईस और पाँच कितना होता है बत्तीस, इतने ए स्क्वायर प्लस नौ चौक छत्तीस b square nine minus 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 cut गया। हाँ भाई सिक्सटी फोर इसमें से माइनस होएगा तो कितना बचेगा, माइनस का फोर ये गया और सिक्सटी जाएगा तो कितना जाएगा दो सौ साठ बटे में ए स्क्वायर। और इस तरह इसमें माइनस होगा माइनस का पांच, माइनस से माइनस कट गया, पांच से इसको काटोगे, पांच से इसको काटोगे पांच और दो, तो यानी फिफ्टी टू अपॉन में ए स्क्वायर बराबर वन, तो फिफ्टी टू बराबर ए स्क्वायर। ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई फिफ्टी टू। अब क्या करेंगे, ठीक है, अब क्या करेंगे, put a square in equation second. तो सेकंड इक्वेशन क्या है, सिक्सटीन अपॉन में a square plus plus nine upon में बी स्क्वायर बराबर वन। तो सिक्सटीन ए स्क्वायर की वैल्यू है फिफ्टी टू, नाइन अपॉन में बी स्क्वायर वन। चार से काटेंगे चार, चार से काटेंगे तेरह, उधर जाएगा नाइन बी स्क्वायर बराबर एक माइनस में चार बटा तेरह, ठीक है, यानी ये होगा इधर नाइन अपॉन में बी स्क्वायर बराबर वन माइनस में फोर्टीन बाई थर्टीन, ठीक है, नाइन अपॉन में बी स्क्वायर। सॉल्व करो, तेरह माइनस चार बटा तेरह, नौ बटा बी स्क्वायर चार बटा तेरह, ठीक है, तो कितना आ जाएगा ये, ठीक है, जो कट रहा ठीक, जो नहीं कट रहा छोड़ो। हाँ तो तेरह को इससे करो, नौ एक सौ सत्रह और ये अपॉन में फोर और ये आ जाएगा बी स्क्वायर। तो बी स्क्वायर कितना आ गया, एक सौ सत्रह बटा चार। ठीक है, now put a square and b square in equation first. तो x square upon a square plus y square upon b square बराबर वन, ये दिया हुआ आपको। तो x square upon a square की वैल्यू कितनी है, फिफ्टी टू प्लस बी स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, एक सौ सत्रह बटा चार बराबर एक, पलट जाएगा एक्स स्क्वायर बटा बावन प्लस चार वाई स्क्वायर बटे में एक सौ सत्रह बराबर एक, ये आंसर है। कर लो, इस तरीके से करना है। ठीक है, तो इसी के साथ बच्चों आपका ये एक्सरसाइज भी खत्म होता है। ठीक है, अगली क्लास में हाइपरबोला शुरू करेंगे और ये नोट कर लो। ठीक है, इसी तरह क्वेश्चन नंबर 19 जो है वो इससे इजी है, इसलिए मैंने ये वाला करवा दिया। ठीक है, तो 19 आप करिएगा, खुद करना है। तो कैसे करना है, बस लेट करना इक्वेशन, जो पॉइंट पास कर रहे हैं वो एक एक करके पुट करना है, एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना है, बात खत्म। चलिए ठीक है, आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं।